Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने राजस्थान में एक नई विज्ञप्ति लेके आया हूं और वो विज्ञप्ति है दोस्तों इसमें राजस्थान रोडवेज भर्ती। ठीक है, राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 में कितने पदों की संख्या है, क्या योग्यता मांगी गई है, फॉर्म कब से चालू होंगे, ठीक है, और एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, आज दोस्तों अपन सब कुछ बात करेंगे इसमें। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों यह नई वैकेंसी है। तो दोस्तों आपने पहले देखा होगा कि अखबार के अंदर एक कटिंग आई थी, ठीक है, और कटिंग में ये था कि रोडवेज में, ठीक है, रोडवेज की है, राजस्थान रोडवेज के हाल बेहाल है, चौंसठ फीसदी से अधिक पद हैं वो खाली पड़े हैं। ठीक है, ये है दोस्तों इसमें अखबार की ये कटिंग है और जिसमें प्रमुख पद जिनमें अधिकांश पड़े हैं खाली, ठीक है, यानी कि कौन-कौन से पद हैं वो खाली पड़े हैं। तो देखो, कार्यकारी निर्देशक दो, महाप्रबंधक दो, संयुक्त महाप्रबंधक सात, सचिव एक, उप महाप्रबंधक छः, संभाग यांत्रिक अभियंता तेरह, सहायक संभाग प्रबंधक इकतीस, सहायक अभियंता चार, लेखाधिकारी सत्रह, सहायक यांत्रिक अभियंता तेईस, प्रथम, प्रथम भंडार अधिकारी, सॉरी क्रय भंडार अधिकारी, तो इनकी छः पोस्टें हैं और वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी इनकी सत्ताईस है, कनिष्ठ अभियंता ए उनचास है, कनिष्ठ अभियंता बी एक सौ तैंतीस पोस्ट है, वरिष्ठ, वरिष्ठ कार्यदेशक अठारह और कनिष्ठ लेखाकार दो सौ दो। ठीक है, ये तो दोस्तों इसमें इतने, ये इतने पद तो खाली पड़े हैं। ठीक है, इनके साथ ही ड्राइवर के भी हैं और कंडक्टर के भी पद हैं। ठीक है, ये भी खाली पड़े हैं इसमें। तो चलो इस भर्ती के बारे में अपन विस्तार से जानते हैं कि क्या है इसमें। तो देखो दोस्तों, यहाँ हम यहाँ पर अपन बात करेंगे कि राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 का नोटिफिकेशन कब जारी होगा, राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 के ऑनलाइन आवेदन कब से भरे जाएंगे, यह भर्ती किन-किन पदों के लिए आयोजित की जाएगी, राजस्थान रोडवेज भर्ती में कंडक्टर और ड्राइवर के पदों के लिए क्या योग्यता रहेगी। इसके साथ ही हम बात करेंगे राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 में शैक्षणिक योग्यता, आयु सीमा, एग्जाम पैटर्न, सिलेबस, आवेदन शुल्क और अंतिम तिथि क्या रहेगी। ठीक है, हम राजस्थान रोडवेज वैकेंसी 2019 की संपूर्ण जानकारी है वो आपको प्रदान करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो है वो लास्ट तक देखना है आपको।
तो दोस्तों देखो, राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 का नोटिफिकेशन कब जारी होगा? तो दोस्तों अंदरूनी खबर है, ठीक है, राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 का नोटिफिकेशन कब जारी होगा? तो देखो, राजस्थान रोडवेज में पिछले सात सालों से भर्ती नहीं हुई है। ऐसे में राजस्थान रोडवेज में आधे से अधिक पद खाली पड़ी खाली पड़े हुए हैं, ठीक है। लगातार कर्मचारी रिटायर होने के कारण खाली पदों की संख्या है वो बढ़ती जा रही है। कई कैटेगरी की हालत तो यह है कि उनमें सभी पद खाली पड़े हैं। भाजपा सरकार का पूरा कार्यकाल बीत गया, लेकिन भर्ती प्रक्रिया है वो शुरू नहीं हो सकी। राजस्थान कर्मचारी संगठनों ने सरकार से कई बार नई भर्तियां शुरू करवाने की मांग की है। राजस्थान रोडवेज में नई भर्ती आने से रोडवेज को फायदा होगा, साथ ही बेरोजगारों को भी नौकरी की उम्मीद पूरी होगी। तो दोस्तों राजस्थान रोडवेज है वो इसीलिए घाटे में चल रही है क्योंकि उसमें काम करने वाले जो पद हैं वो कम हैं, ठीक है, यानी कि रिक्त पदों की संख्या है वो अधिक है, इसलिए रोडवेज दोस्तों घाटा में चल रही है, ठीक है। अब देखो आगे, राजस्थान रोडवेज में कंडक्टर के आठ हज़ार सात सौ तिरपन पद स्वीकृत हैं। राजस्थान रोडवेज में कंडक्टर के आठ हज़ार सात सौ तिरपन पद हैं वो स्वीकृत हैं टोटल, ठीक है। इनमें से पच्चीस सौ सत्तासी पद हैं वो खाली पड़े हैं, ठीक है, यानी कि आठ हज़ार सात सौ तिरपन पद है टोटल, जिसमें से पच्चीस सौ सत्तासी पद हैं वो आज भी खाली पड़े हैं, ठीक है। और ड्राइवरों में देखो, ड्राइवरों के पाँच हज़ार एक सौ चौबीस पद हैं स्वीकृत हैं, इन पर दोस्तों अट्ठावन सौ तीन काम कर रहे हैं, यानी कि ड्राइवर तो है ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन कंडक्टर है वो कम है। फिलहाल राजस्थान रोडवेज में कंडक्टर की कमी है, ठीक है। आप सभी को पता है कि यहाँ पे कंडक्टर के देखो पद खाली पड़े हैं पच्चीस सौ सत्तासी, ठीक है। राजस्थान रोडवेज में ड्राइवर और कंडक्टर के अलावा अन्य पदों की बात की जाए तो दोस्तों 9404 पद स्वीकृत, ठीक है, इन पर केवल तीन हज़ार तीन सौ अड़तीस कर्मचारी कार्यरत हैं। अब देख लो कितने कर्मचारी हैं टोटल, तो रोडवेज में 9404 कर्मचारी राजस्थान में, ठीक है, जिसमें से कार्यरत कितने हैं, तो कार्यरत की अगर अपन बात करें तो दोस्तों देखो तीन हज़ार तीन सौ अड़तीस, तीन हज़ार तीन सौ अड़तीस कार्यरत हैं, तो यानी कि पद कितने खाली पड़े हैं, तो छः हज़ार छियासठ, छः हज़ार छियासठ पद हैं वो खाली पड़े हैं, किसमें, तो राजस्थान रोडवेज में, ठीक है। अब देखो कर्मचारियों की कमी के चलते रोडवेज को फायदे में लाने की योजनाएं भी सही तरीके से क्रियान्वित नहीं हो पाती है। संभावना जताई जा रही है कि राजस्थान रोडवेज में कंडक्टर और कर्मचारियों के 5000 पदों पर जल्दी ही भर्ती की जाएगी। संभावित है कि सितंबर फर्स्ट वीक, यानी कि अब देखो सितंबर के फर्स्ट वीक में दोस्तों इस भर्ती का है वो नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है, ठीक है, और किया जाएगा दोस्तों सितंबर के फर्स्ट वीक में ही राजस्थान रोडवेज भर्ती का, ठीक है। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है तो देखो R S R T C यानी कि रोडवेज वैकेंसी 2019, ठीक है, राजस्थान रोडवेज, ठीक है, वैकेंसी 2019 एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो क्या है तो देखो ड्राइवर पद के लिए आवेदन करने हेतु उम्मीदवार को मान्यता प्राप्त स्कूल या संस्थान से 10वीं कक्षा पास होना चाहिए। साथ ही ड्राइविंग लाइसेंस में भारी ड्राइविंग लाइसेंस यानी कि हैवी लाइसेंस और तीन साल का अनुभव होना चाहिए, ठीक है, हैवी लाइसेंस होना चाहिए और तीन साल का अनुभव होना चाहिए और दसवीं पास होना चाहिए, ठीक है। अब देखो कंडक्टर पद के लिए आवेदन करने हेतु उम्मीदवार को दसवीं कक्षा पास होना चाहिए, ठीक है। साथ ही परिचालक यानी कंडक्टर का लाइसेंस एवं बैच होना आवश्यक है, ठीक है, कंडक्टर का लाइसेंस एवं बैच होना आवश्यक है। अन्य पदों के लिए उम्मीदवार को दसवीं कक्षा पास और साथ ही में आवेदन कर रहे विशेष ट्रेंड के लिए आईआईटी डिप्लोमा चाहिए, ठीक है। यानी कि अलग-अलग इसमें वैकेंसी है, तो अगर आप दूसरी और वैकेंसी है इसमें पद हैं तो उन पदों के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो जिसमें आईटीआई मांगी गई है तो आप आईटीआई से भी फॉर्म भर सकते हैं अगर आपके पास आईटीआई है तो, ठीक है। देखो एज लिमिट क्या रहेगी, ठीक है, एज लिमिट यानी कि आयु सीमा है वो क्या रहेगी, तो आवेदन करने वाले उम्मीदवार की आयु 18 से 35 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। महिलाओं और आरक्षित वर्ग को नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी, ठीक है। महिलाओं और आरक्षित वर्ग को दोस्तों निम्नानुसार छूट प्रदान की जाएगी। अब दो, देखो दोस्तों इसमें राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 सिलेक्शन, सिलेक्शन प्रोग्रेस, ठीक है, तो प्रोसेस क्या है इसका राजस्थान रोडवेज भर्ती का, तो दोस्तों देखो इसमें राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, यानी कि सबसे पहले है वो लिखित परीक्षा होगी, ठीक है, सबसे पहले लिखित परीक्षा होगी। उसके बाद में दोस्तों देखो फिर आपने जिस पद के लिए आवेदन किया है उसकी ट्रेड प्रशिक्षण टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। अंत में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, यानी कि ट्रेड प्रशिक्षण यानी कि जैसे आपने ड्राइवर का फॉर्म भरा है तो आपको बस चलानी है, ठीक है, और अन्य कोई पद है जैसे लेखाकार का है, कनिष्ठ लेखाकार, तो दोस्तों आपको टाइपिंग आनी चाहिए, ठीक है, तो आपको टाइपिंग के लिए भी बुलाया जाएगा। तो अलग-अलग पद के लिए यहाँ पे अलग-अलग वैकेंसी है। और देखो दोस्तों इसमें, इसमें एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, ठीक है, तो राजस्थान रोडवेज ऑफिशियल नोटिफिकेशन में अलग-अलग पोस्टों के हिसाब से अलग-अलग आवेदन शुल्क लिया जाएगा। आवेदन शुल्क और वेतनमान संबंधी संपूर्ण जानकारी भर्ती सूचना के समय जारी की जाएगी। हम संभावित आवेदन शुल्क बता रहे हैं। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट, ठीक है, देखो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की फीस रहेगी इसमें छः सौ रुपये, ठीक है। SC, ST and other reserve category है, इनको रहेगी दोस्तों एक सौ पचास रुपये फीस, ठीक है, एक सौ पचास रुपये इनकी फीस रहेगी। अब देखो दोस्तों सिलेबस क्या रहेगा इसमें, तो देखो राजस्थान रोडवेज भर्ती 2019 सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न। तो राजस्थान रोडवेज के सभी पदों पर भर्ती के लिए पात्र पाए गए अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के आधार पर 100 अंकों की होगी, यानी कि ऑब्जेक्टिव पेपर लगेगा, ठीक है, और 100 नंबर का पेपर होगा, वो 100 क्वेश्चन होंगे 100 नंबर के, ठीक है। देखो परीक्षा का समय 2 घंटे के लिए रहेगा। लिखित परीक्षा का सिलेबस निगम की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी होगा। चालक पद हेतु 50 अंकों का ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, यानी कि ड्राइवर के लिए दोस्तों 50 अंकों का इसमें ड्राइव टेस्ट होगा, जिसमें से 50 नंबर में से आपको नंबर मिलेंगे कि कितने नंबर वो दे रहे हैं, गाड़ी चलाने के मिलेंगे, ठीक है। देखो परिचालक पद हेतु लिखित परीक्षा के आधार पर ही अंतिम मेरिट का चयन किया जाएगा और सभी पदों की भर्ती के लिए किसी तरह का साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा, यानी कि इंटरव्यू है वो नहीं है, ठीक है, इंटरव्यू नहीं है, आप पेपर दो, उसके बाद में अगर आपने कोई ट्रेड टेस्ट भरा है तो आप वो दो और फिर मेरिट लिस्ट हटेगी और उसके बाद में ज्वाइनिंग, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गई आज की एक लेटेस्ट खबर थी जो मैंने आपको बता दी है। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल के साथ में दोस्तों जुड़े रहिए। और सबसे खास बात कि राजस्थान रोडवेज भर्ती के लिए मॉडल पेपर और इसकी क्लासें हैं वो सबसे पहले Aaradhya RAS Academy पर जल्द ही शुरू की जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।